नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे पैंट की मोहरी की डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। यहाँ पर हमने पैंट के लेग का दोनों भाग लिया है, फ्रंट और बैक, और मोहरी का ये नीचे का हिस्सा है। यहाँ पर हम दो दो इंच पर मार्क करेंगे। नीचे से हमें ये दो इंच छोड़ना है। उसके बाद में हम यहाँ पर लूप्स अटैच करेंगे। हमने ये डोरी रेडी की हुई है और इस तरह से इन्हें कट किया है। और यहाँ जो हमने ये मार्क किया है, इसके ऊपर ऊपर हमें ये लूप को इस तरह से क्रॉस में करते हुए यहाँ पर रखना है। यहाँ जो मार्जिन है वो ये इस तरह से हमने मार्क किया है और इसके बीच में इसको प्लेस करना है। इसके ऊपर ऊपर अब हम सिलाई लेंगे। ये पैंट का फ्रंट का पार्ट है और इस पार्ट में हम ये लूप्स स्टिच कर देंगे एक बार पहले। इस तरह से ये हमारे अटैच हो गए हैं लूप्स। इसके ऊपर हमें अभी बैक पोर्शन रखना है। एक लेग का ये बैक का पार्ट है, इसके ऊपर प्लेस करेंगे और ये दूसरी साइड से हम इसके ऊपर से सिलाई लेंगे। देखिए ये सिलाई यहाँ पर दिख रही है जो हमने लूप्स अटैच किए हैं, उस सिलाई के ऊपर ऊपर से हम ये पूरी सिलाई लेंगे और नीचे जो हमने दो इंच छोड़ा है वो हमें खुला छोड़ देना है। उसकी बाद में हमें ये पूरी सिलाई लेनी है। इस तरह से ये सिलाई हो गई है और यहाँ देखिए नीचे का हिस्सा इस तरह से दो इंच का खुला है। यहाँ पर हमें इसकी फिनिशिंग देनी है और ये लुप्स इस तरह से हमारे आए हैं। इनकी फिनिशिंग देने के लिए ये सेंटर में कट रहेगा तो दोनों साइड में जो हिस्सा है मोहरी का, इतनी हमने ये स्ट्रिप ली है। ये ढाई इंच की चौड़ी स्ट्रिप है और देखिए यहाँ पर जहाँ तक ये जॉइंट किया हुआ है, दोनों भाग जहाँ तक जॉइंट है ये यहाँ तक इतना ही स्टिच करना है। बाकी इसका हिस्सा जो आधा इंच एक्स्ट्रा लिया है हमने, ढाई इंच का लिया है, वो हम छोड़ देंगे। यहाँ से इसकी सिलाई शुरू करेंगे। यहाँ पर ये कट आएगा बीच में, तो इसके लिए ये जो हमने मार्क किया है यहाँ से इस तरह से सिलाई लेते हुए आगे जाना है।
यहाँ पर कट दे देंगे इस कॉर्नर पे। अभी दूसरा जो हिस्सा है उसमें भी ऐसे ही एक स्ट्रिप लेनी है, ढाई इंच की चौड़ी लेंगे और इसके ऊपर ऐसे प्लेस करना है और ये मार्क कर देंगे कि हमारी सिलाई कहाँ तक है दोनों साइड का। और यहाँ से वापस ऐसे ही हमें ये सिलाई लेनी है। इसके कॉर्नर को भी हम कट करेंगे और अभी से पट्टी को हमें टर्न करना है रॉन्ग साइड में और कॉर्नर्स को अच्छे से बाहर निकालना है। दोनों की स्ट्रिप को हमें रॉन्ग साइड में टर्न करना है और कॉर्नर्स को अच्छे से बाहर निकाल अभी इसकी हमें फिनिशिंग देनी है। फ्रंट साइड में तो ये ऐसे है और रॉन्ग साइड में हम जाएंगे और रॉन्ग साइड में ये जो स्ट्रिप है हमारी, इसमें इस तरह से टर्न करेंगे। ये जो हिस्सा है यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर तुरपाई कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर सिलाई ले सकते हैं। मैं यहाँ इसके ऊपर सिलाई ले रही हूँ और ये पूरी रॉन्ग साइड में इसकी फिनिशिंग हो जाएगी। यहाँ पर सेंटर पे आके लॉक करेंगे और दूसरी साइड का जो हिस्सा है उसमें भी ऐसे ही पट्टी को फोल्ड करके इसके ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लेनी है। इस तरह से पैंट में जो साइड है, साइड का हिस्सा है, इसमें कट भी आएगा और ये हमारी लूप्स भी बन जाएंगे। एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसे हम ट्रिम करेंगे दोनों साइड में। और देखिए इस तरह से ये हमारा कट भी है और लूप्स भी लूप्स भी अटैच हो गए हैं और पैंट के ये दोनों लेग्स हैं जिसमें हमने ये फिनिशिंग दी है। अभी यहाँ पर ये पर्ल के बटन अटैच करने हैं इन लूप्स के अंदर। तो जो लूप्स हमने पैंट के फ्रंट भाग में अटैच किए थे उसको अभी बैक पार्ट में ले जाते हुए यहाँ पर इस तरह से ये बटन अटैच करना है। और बटन जब अटैच करेंगे तो इसमें हमें ये जो लूप्स है उसको भी सुई के साथ में थोड़ा अटकाना है ताकि ये यहाँ पर लॉक हो जाए।
ये देखिए, यहाँ पर ये लुप्स भी लॉक हो गया हो गया और ये दोनों हमारी पैंट की मोहरी। इस तरह से ये बहुत ही सिंपल तरीके से लुप्स पर और बटन अटैच हुए हैं और सेंटर में इसकी कट है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए। कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए आगे और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.